सवाल ये पैदा होता है कि गुस्सा कैसे बनता है, कहाँ से बनता है? तो अगर हम देखें, हमने बात की थी कि इस दुनिया में जो है मिनरल सोल्स हैं वेजिटेटिव सोल है लाइक नबाती सोल, फिर हैवानी सोल, इंसानी रूह, हैवानी रूह, ये तमाम रूहों की हमने बात की है। तो अगर हम मिसाल लें कि जैसे पत्थर है जो कि मिनरल सोल है, पत्थर में या दरख्त में गुस्सा नहीं होता है, ये उनकी उनकी काबिलियत से बाहर की बात है, इमोशंस नहीं होते उनके अंदर। लेकिन जब हम हैवान की बात करते हैं तो हैवान के अंदर गुस्सा होता है और वो इस गुस्से को इस्तेमाल करता है अपनी प्रोटेक्शन के लिए। इंसान के अंदर चूंकि हैवानी सोल है, इसलिए इंसान के अंदर भी गुस्सा होता है, लेकिन वो इंसान है, जानवर नहीं है। इंसान के अंदर अकल है, जानवर में जो है वो इंस्टिंक्ट्स होती है, जबकि इंसान में अकल भी होती है, इसलिए इंसान अशरफुल मखलूक़ात है। तो इंसान के अंदर ये हैवानी खसलत गुस्से की मौजूद है, लेकिन अकल की बदौलत वो क्या करता है, अपने आप को तराश लेता है, रिफाइन कर लेता है, अपने आप को संवार लेता है और एक माफ़ी देने वाला गफ़्फ़ार मोमिन बन जाता है। जिस तरह से मिसाल के तौर पे कभी कोई पत्थर ले, उसको तराशें, अच्छा पत्थर लेके तराशें तो वो रूबी याकूत जैसे खूबसूरत पत्थर बन जाते हैं। तो हर चीज़ जो है उसको तराशने की ज़रूरत होती है, उसको संवारने की ज़रूरत होती है, उसकी ऐसी शक्ल पे उसको हम नहीं रख सकते हैं। तो इंसान भी जो है अगर वो वैसे ही अगर अपने आप को सुधारे नहीं तो फिर उसमें और जानवर में कोई फ़र्क नहीं होगा। तो जो इंसान अपने आप को संवारेगा, सुधारेगा अकल के ज़रिए से, वो तराश के क्या बन जाएगा, फरिश्ता बन जाएगा। और ये अकल हमको हमने हमारे इमाम ने दी है कि जो इंसान भी हकीकत के रास्ते पे चलता है वो फरिश्ता बन जाता है। अब गुस्से की भी किस्में हैं। एक तो ऊपरी गुस्सा होता है, खामखा का गुस्सा, जैसे खातून अगर अदा कर रही है अपने शौहर से तो वो, फिर एक बचकाना गुस्सा होता है, बच्चे ज़िद करते हैं, मासूम बच्चे ज़िद करते हैं। और एक गुस्सा होता है जो बहुत डीप होता है, और ऐसा आपने सुना होगा कि ऐसा गुस्सा करने वाले लोग अचानक से हार्ट अटैक हुआ और गुजर गए। यानी कि ये ऐसी खतरनाक बीमारी है कि हमारे दिल को वो ख़त्म कर देती है। जो दिल जिसको हमको पाक करना है, साफ़ करना है कि हमारा मौला इस घर में आए, अगर वो दिल इतना बीमार हो, इतना बीमार हो कि एक शख्स को गुस्सा आया और ऐसा शदीद गुस्सा आया कि उसकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई। यानी ये इतनी ख़तरनाक बीमारी है। हमारी जो ज़िंदगी है ये मौला की रहमत है, क्योंकि इस ज़िंदगी में हमको अच्छे काम करके अपने आप को उस दर्जे पे पहुंचाना है कि जब हमारे सौ बरस पूरे हों तो हम इमाम के साथ एक हो जाएं। हमारी ये कोशिश है आज इस बात को करने के लिए कि हम समझें कि ये कितनी ख़तरनाक बीमारी है।
अब ये बात भी ज़रूरी है इस बात को समझने के लिए, क्योंकि ताल्लुक़ है इस बात का कि जैसे अगर हम हिंदू फ़िलासफ़ी को देखते हैं तो वो कहते हैं भाई गोश्त नहीं खाओ, क्योंकि अगर तुम जानवर खाते हो तो जानवर की आदतें तुम्हारे अंदर आती है, जैसे कि गुस्सा। इस्लाम इस बात को नहीं मानता है। इस्लाम में हमें अलाउ किया गया है कि हम गोश्त को खाएँ, लेकिन लिमिट में खाना है, हद में रह के खाना है। और इमाम ने इसका फरमान किया है कि भाई आप हफ़्ते में एक दफ़ा गोश्त को खाएँ। तो कोई भी इस बात को नहीं समझे कि भाई हम गोश्त नहीं खाएँ ताकि हमारे अंदर गुस्सा ना आए। नहीं, गुस्सा जिसको काबू करना है वो उसको अपनी अकल से काबू करना है। हम जानवर के गोश्त को इल्ज़ाम दे के अपनी आदतों को उसके पीछे छुपा नहीं सकते हैं। ना ही हम शैतान को इल्ज़ाम दे के कहेंगे कि शैतान ने मुझे बोला तो मैंने गुस्सा किया। नहीं, हम खुद अपनी मर्ज़ी के मालिक हैं। हमारे पास अकल है और हमको अकल से ये फ़ैसला करना है कि हम किस रास्ते पे चलना चाहते हैं। किसी भी शख्स के अंदर ये बीमारी है और बहुत घर कर चुकी है तो उसको ना उम्मीद होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि खुदा ताला ने फरमाया है, ला तकनतु मिर रहमतुल्लाह 39 चैप्टर वर्स 53 तुम अल्लाह की रहमत से ना उम्मीद ना हो जाओ। ला तकनतु मिर रहमतुल्लाह। ये तमाम हम सब के लिए भी है, क्योंकि हम, हमारे अंदर भी तमाम बीमारियाँ हैं। किसी में कुछ शायद ज़्यादा है, किसी में कुछ कम है। हर एक की अपनी अपनी एक वीकनेस है। तो हम तमाम में जो ज़रूरत है वो सुधरने की है, अपने आप को संवारने की है। और ये तस्बीह जो है बहुत खूबसूरत है कि हम जब भी ऐसी नाहिम्मती छाए, हमारे अंदर दुख छाए तो हमको ये याद रखना चाहिए कि खुदा की रहमत से हमें कभी भी मायूस नहीं होना है। वो रहमान है, रहीम है और हमको उससे मदद मांगनी है। ये एक किस्म का जिहाद है। जैसे हमने समझा अपने आप को कि जब हम बैतुल ख्याल में दाखिल होते हैं तो हम मौला के लश्कर हैं, आर्मी हैं। तो ये लश्कर या आर्मी सिर्फ ये काम नहीं है कि भाई चार से पाँच उठे इबादत किया, चार से पाँच उठे इबादत किया और सोचों में पड़े रहे फ़लाँ ये किया फ़लाँ वो किया, तो जो है वो चार से पाँच जो है हमने जिहाद पूरा नहीं किया। क्यों? कि वो जो तेईस घंटे थे अगर उसमें हमने अपने आप को पक्का नहीं रखा, जिहाद में नहीं रखा, तो चौबीसवां घंटा जो इबादत का था, नूरानियत का था, वो तो ज़ाया हो जाएगा। आप बैठेंगे, फिज़िकली बैठेंगे। हमें उन तेईस घंटों में जिहाद को जारी रखना है, क्योंकि यही सबसे अच्छा जिहाद है। तो जब जब हमें गुस्सा आए, हमें इसको ना सिर्फ कंट्रोल करना है बल्कि इसको माफ़ी में बदल देना है। चालीस दफ़ा ऐसा करने से फ़तेह हासिल होती है, एक आदत अपनाई जा सकती है। और हम तमाम जाते हैं कि मुस्कुराहट।
दिल को खुश कर देने के लिए होती है। जो भी आपको मुस्कुराता हुआ देखता है, सामने मुस्कुराएगा। अंदर से, दिल के अंदर से खुशी आएगी। मुस्कुराना एक अच्छी आदत होती है। हमेशा खुशबाश रहो। गुस्से वाला शख्स जो है, हमेशा अपने मुँह पे सख्ती को रखता है। एक मोमिन शख्स है, वो नरमी और खुशी को और मुस्कुराहट को रखता है। उसके चेहरे से नूर की शुआएँ निकलती होती हैं। तो एक मोमिन की आदत मुस्कुराने की होनी चाहिए। गुस्से को अपने से दूर, तारीकी को अपने से दूर रखता है वो। जब भी गुस्सा आए तो आपको एक अच्छी आदत यह है कि खामोश हो जाना चाहिए। जब भी किसी को गुस्सा आए, खामोश हो जाए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि गुस्से के वक्त अकल काम नहीं करती है। तो हम जो भी बोलेंगे, हम नादिम होंगे। तो गुस्सा आए, एकदम से खामोश हो जाए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस है कि सबसे बड़ी हिकमत यह है कि खुदा से डरो। सबसे बड़ी हिकमत यह है कि खुदा से डरो। जो खुदा के गज़ब को जानता है, वो कभी भी गुस्सा नहीं होता किसी पे। क्योंकि अगर खुदा नाराज़ हो गया, हमारे पास फिर कोई निजात का रास्ता नहीं होगा। इसलिए गुस्से को काबू में करना है, अच्छे अमल को अपनाना है, ताकि खुदा हमसे राज़ी हो। जो भी मोमिन शख्स माफ़ी को अपनाता है, उसका दर्जा बुलंद होता है। और रिमेंबर हमने ये इल्म में सीखा है कि इल्म वाली रूह दर्जा ब दर्जा ऊपर चढ़ती है। तो ये इल्म जो है वो सिर्फ रट्टा लगाना, पढ़ना, किताबों को बार बार पढ़ना नहीं है, उस पर अमल भी करना है। और माफ़ी एक अमल है। अगर इस अमल को हमने आज अकल से सीख के समझ लिया और फिर अपना लिया तो हमारा दर्जा यकीनी तौर पे ऊपर बढ़ेगा, क्योंकि दिल साफ होगा। बहादुर आदमी वो नहीं है जो किसी को मात दे दे, लड़ाई में गिरा दे। बहादुर शख्स वो है जो अपने गुस्से पे काबू रखे। मौला अली कलाम मौला में फरमाते हैं, गुस्सा दायम आप मन खाना, और ऊपर गुस्सा ना करिए। गुस्सा दास मन में बुझाओ, खुदा के गुस्से से डरिए। इमाम हुसैन के मुंह मुबारक पर बांदी हाथ से पड़ी गरम आश, गुस्सा सब आप मन खाया, फरमाया तू आज़ाद बाश। क्या मतलब? मौला फरमाते हैं कि अपने गुस्से को तुम पी जाओ, निगल जाओ, कभी भी गुस्सा ना करो, किसी ऊपर भी गुस्सा मत हो।
गुस्से की जो आग है, उसको अपने दिल के अंदर बुझा दो। क्यों बुझा दो? खुदा का खौफ करो। क्योंकि इस दिल के अंदर गुस्सा आ गया तो तुम्हारा मौला इसके अंदर नहीं आएगा। तुम उसकी दूरी से डरो, उसका खौफ करो, अपने दिल के अंदर गुस्से को नहीं आने दो। फिर एक किस्सा सुनाते हैं मौला कि इमाम हुसैन के बांदी जो है वो गर्म पानी लेकर आई और उसके हाथ से गलती हो गई और मौला के चेहरे पे गर्म पानी गिर गया। तो मौला ने गुस्सा सब दिल में खाया और क्या फरमाया कि तू आज़ाद बाश, उसको आज़ाद कर दिया, गुलामी से निकाल दिया। क्यों? वो बांदी थी, गुलाम थी, जैसे हमारे घर की मासी होती है कराची में। तो गुस्सा आया लेकिन उसको आज़ाद कर दिया। क्यों आज़ाद कर दिया? क्योंकि अगर उसको उस वक्त वहाँ रखते तो ख़ुद गुनाह में पड़ने के ख़तरे में पड़ जाते। तो उन्होंने क्या किया? उसको आज़ाद कर दिया। तो मौला अपनी मिसाल से हमें समझा रहे हैं, ना कि मौला को कोई मसला है गुस्से पे काबू करने के लिए, नाउज़ुबिल्लाह, ये हमारी खामियां हैं, हमारी गलतियां हैं, हमारी कमियां हैं। मौला मिसाल दे के हमें समझाते हैं कि अपने दिल की हिफाजत इस तरह से करनी है। यानी कि एक बांदी है जो आपका काम कर रही है, अगर उसको आज़ाद कर दिया तो आपका काम कौन करेगा? यानी कि पैसे का, वक्त का नुकसान कर दिया, लेकिन किसको संभाल लिया आपने? अपने अमल को, अपने दिल को। क्यों ऐसा किया आपने? क्योंकि आपको खुदा का डर है। मोमिन जो है ना, उसकी निगाह हमेशा ऊपर जाने की होती है, वो घास पे निगाह नहीं रखता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मौला की रहमत है, हम इस इल्म को समझ रहे हैं और उम्मीद ये है कि इस इल्म से समझ के हम अमल करके अपने आप को इन तमाम रूहानी बीमारियों से बचाएंगे तो मौला हम पर राज़ी है और राज़ी होगा। आमीन या रब्बल आलमीन। यहाँ पे कोई सवाल है तो ज़रूर कीजिए। ओके, तो शहनाज ये बोल रही है, कमेंट कर रही है कि I think वो रिव्यू कर रही थी अपने जहन में कि क्या क्या हम कर सकते हैं। तो शहनाज ने ही बताया हमें कि सबसे पहले आप जो है एक लंबा सांस लें, अपने अंदर ठंडक रखें, यानी अपनी सोच को आप काबू में कर लें, क्योंकि जब गुस्सा आता है तो सोच में जो है वो बेकाबू होने का ख़तरा होता है। तो आप खामोश हो जाएं, लंबा सांस लें, खड़े हैं तो बैठ जाएं, खामोश हो जाएं और फिर गौर करें कि क्या करना है आपको, क्या बोलना है, मुँह से तोल के बोलना है। और अगर आपसे काबू नहीं हो रहा है, आप वहाँ से हट जाएं, सिचुएशन को से दूर हो जाएं, आप अंदर ज़िक्र को शुरू कर दें। और फिर अगर शैतान आपको बार बार ख्याल देता है तो आपको ज़िक्र से ही उसको काबू करना होगा और अपने आप को याद दिलाना होगा कि मुझे ये अमल या आदत अपनानी है, क्योंकि अगर मैंने ये अमल को नहीं अपनाया तो मेरा दिल साफ़ नहीं होगा। मेरे पास जो है वक्त कम है और मेरे मुझे मेरे मौला को मेरे दिल में बसाना है। अब कोई भी जो है सिचुएशन जो है वो मुझे नीचे नहीं कर सकती है, पीछे नहीं कर सकती, मुझे अब आगे बढ़ना है।
और वो माफ़ी को अपनाएगा। मुश्किल है, आसान नहीं है ये, लेकिन ये कि आहिस्ता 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 आहिस्ता। मौलाना फरमाना कि एक कदम, दो कदम, जितना भी बढ़ सकते हो, आहिस्ता आहिस्ता। लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक कदम आगे बढ़े और तीन कदम पीछे हो जाए, वो नहीं होना चाहिए। तो एक मोमिन जो है वो हर काम को तोल के, नाप तोल के करता है।
सॉरी नहीं मतलब एक्चुअली आई थिंक मैं मैं ये पूछना चाह रही थी, बोलते हैं ना कि अपन अगर अपना गुस्सा पी लेते हैं या अंदर ले लेते हैं तो वो भी हमारे लिए अच्छा नहीं। तो उस आई थिंक मैं वहाँ जा रही कि उसका क्या करना जब हम उन अंदर ले लेते हैं उसको।
तो एक होता है कि आप ऐसी सिचुएशन में है कि लाइफ में ऐसी सिचुएशन में है कि जहाँ आपको बार बार ऐसे सिचुएशन से डील करना पड़ता है कि आपको बहुत तकलीफ़ होती है, बहुत तकलीफ़ होती है। और अगर आप गुस्सा पीते जाते हैं, पीते जाते हैं तो एक टाइम ऐसा आता है कि आपके अंदर जो है वो बहुत दिल पे बोझ बन जाता है। बहुत ही अच्छा सवाल है। इल्म से ये चीज़ आसान हो सकती है। जब जो शख्स गुस्से को पीता है और अपने अंदर जमा रखता है, यानी कि एक होता है ग्रज जिसको हम कहते हैं कि वो सामने तो गुस्सा नहीं करता है, लेकिन दिल के अंदर खराबी को जमा रखता है, वो उस गुस्से को संभाल के रखता है, उस गुस्से पे गौर करता है, सोचता है और वो निकाल नहीं सकता है किसी भी वजह से, लेकिन वो गुस्सा उसके अंदर ख़त्म नहीं हुआ है। यहाँ पे जो हम इल्म से जो बात कर रहे हैं कि उस गुस्से को पी जाना, पी के उसको ख़त्म कर देना, तो कैसे ख़त्म कर दें? अब बहुत तकलीफ़ हो रही है, किसी ने आपका दिल बहुत ज़्यादा दुखाया है, चलो आपने गुस्सा नहीं किया, आपको बहुत तकलीफ़ हो रही है, दिल में बहुत दर्द हो रहा है कि काश उसने ऐसा नहीं किया होता तो अब क्या करें। रिमेंबर हमने ये बात की थी कि हमारा रफ़ीक, हमारा साथी कौन है? मौला है। आप तस्बीह लें और बैठ जाएं और लिटरली अगर खामोश कोई नहीं है घर में, खामोशी का माहौल है, आप ज़ोर से बात करें मौला से, मौला को सब बताएं कि मौला फ़लाँ शख्स ने मेरे साथ ऐसा किया, मेरी बेइज्जती की या मुझे इतना दुख दिया और मुझे इतना गुस्सा आया, मेरा दिल चाह मैं थप्पड़ लगा देती, लेकिन मौला मुझे तेरा डर हुआ कि तू मुझसे दूर हो जाएगा मौला, तो मुझे तुझे दूर नहीं जाने देना है मौला, लेकिन मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है दिल में मौला। आप ऐसा बोलें और गिरियाजारी करें, तस्बीह करें, रोएं और दिल को साफ कर दें। क्योंकि यहाँ पे ये बात नहीं हो रही है कि गुस्से को आपने दबा दिया और अंदर रखा। अगर अंदर रखेंगे तो ये बीमारी बन के आएगी। क्यों? कि इसी को कहते हैं ना कि अगर मेडिकली अगर आप देखते हैं तो जो हम इस तरह की चीज़ें दिल के अंदर रखते हैं रखते हैं तो वो कैंसर की सूरत और बीमारी की सूरत इख्तियार करता है। तो यहाँ पे ये बात नहीं की जा रही है। जो भी आपके अंदर स्ट्रेस है उसको आपको डील करना है। कभी कभी ज़िंदगी में ऐसी सिचुएशन होती है कि हम अपने हालात को नहीं बदल सकते हैं, जो है सो है और मुश्किल सिचुएशन होती है। उस सिचुएशन में हमको जो है वो मौला से मदद मांगनी पड़ेगी और गिरियाजारी करनी पड़ेगी। एक किस्सा जो मैं बार बार सुनाती हूँ, आज भी शहनाज के सवाल से लागू होता है कि इस बात को की जाए।
मेरे जहन में हमेशा बीबी फ़ातिमा आती है। बीबी फ़ातिमा की शादी जब हुई तो प्रॉबेबली वो सोलह सत्रह मुश्किल कुछ उम्र की थी। और आपको पता है उस ज़माने में उनके हर साल एक बच्चा होता था, हर साल एक बच्चा होता था। और उनका जो डेथ हुई वो कोई बाईस, तेईस, पच्चीस इस तरह की उम्र में उनकी डेथ हो गई। नहीं मालूम मुझे कि इनकी कितनी प्रेगनेंसियाँ हुई और कितने बच्चे जो है वो उनके गुजर गए, लेकिन हम जानते हैं इमाम हुसैन और इमाम हसन की बात करते हैं हम कि वो दो बेटे थे। वो एक अकेली खातून और आपको पता है कि वो जब भी जंग होती थी तो वो लोगों की तीमारदारी एज ए नर्स वो काम करती थी। दो बच्चों को घर में संभालना और हमने मौला अली के दान के किस्से सुने हैं कि वो किस तरह से दान करते, घर में खाना नहीं वो दान करते थे। ऐसे शख्स की बीवी होना और पैगंबर की बेटी होना, साथ में घर में कोई, वो आपको पता है ना कहानी कि वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गई, क्या मांगने के लिए गई कि मुझे भी एक दासी दे दो ना, कि घर का काम नहीं होता है मेरे से, कि एक दासी मिल जाए, बच्चे हैं, घर साफ करना है, सब करना है, मेरे से नहीं होता है, थक जाती हूँ। दीन दुनिया का मालिक पैगंबर बाप, दीन दुनिया का बादशाह इमाम हस्बैंड, उसको एक दासी नहीं दे सकते थे, लेकिन नहीं दी। क्या दिया उसको? इस्मे आज़म। क्यों ऐसा? यानी कि जिक्र में इतनी ताकत है कि वो हमारी ज़िंदगी को बदल सकती है। लेकिन मसला क्या है हमारा, हमको यकीन नहीं है। हमको यकीन उन चीज़ों पे है जो हमको नज़र आती है। किसी पे गुस्सा निकाल देना, किसी को थप्पड़ मार देना फिज़िकल चीज़ें हैं, लेकिन अंदर से चुप होके जिक्र करना, मौला को खूब कंप्लेन करें। किसी अगर कोई और को बात करेंगे तो वो शायद गीबत हो जाएगी, तो हम गीबत नहीं करेंगे, हम जाके मौला को सारी कंप्लेन कर देंगे। एक एक बात ऊपर से नीचे तक जितना भी गुस्सा आता है सब मौला को बता देना है, क्योंकि वही तो मेरा यार जानी है, वही तो मेरा दोस्त है। उसको नहीं बताएंगे तो किसको बताएंगे? सारी बातें उसको कर देंगे और खूब रोना आएगा रो भी लेंगे, और फिर हिम्मत भी मांगेंगे, मौला अब मेरे दिल में जो है ना वो सफाई रहनी चाहिए, मैं जब जाऊँ उस पर्सन से मिलूँ तो मेरे दिल में कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए। और अगर हम उस शख्स के सामने जाते हैं और हमको तकलीफ़ होती है, फिर गिरियाज़ारी में बैठें, फिर तस्बीह करें। इंशाअल्लाह ताला एक वक्त आएगा कि हमारे अंदर तब्दीली आएगी। हमारे पास ये ताकत नहीं है कि हम दूसरे लोगों को बदल दें, नहीं है ये ताकत। एक ही चीज़ कर सकते हैं कि हम अपने आप को बदल दें। तो हमारे पास बदलने के लिए क्या है, हम कैसे अपने आप को बदलें? अगर हम इल्म के रास्ते पे नहीं चलते हैं और हम अपने अंदर ऐसे जज्बात को जो नेगेटिव है, उसको संभाल के रखते हैं तो वो नासूर बन जाता है, बीमारी बन जाता है। इसीलिए ये ख़ास तौर पे बहनों के लिए क्लासेस की जा रही है कि मेरी बहनें समझें कि मौला ने हर बीमारी का हल रखा है। अगर उसने मुश्किल दी है तो वो खुद कहता है कि मैं मुश्किल कुशा हूँ। हमें यकीन होना चाहिए उस मुश्किल कुशा पे और उससे मदद मांगनी चाहिए। जो मुझे जानते हैं, वो जानते हैं कि मुझे सूफ़ी कलाम बहुत अच्छा लगता है पढ़ना। आज शहनाज के सवाल से दिल में कुछ गिरियाजारी की कैफियत पैदा हो रही है। तो ये उर्दू कलाम मेरे सामने है। आप तमाम की इजाज़त से नाचिस पढ़ती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अलीउल मुर्तज़ा, फरियाद रस फरियाद रस, नूर पाके मुस्तफ़ा, फरियाद रस फरियाद रस। या मौला तू जानता है, या मौला तू हमारे हालात को जानता है, तू जानता है कि हम तमाम अपनी अपनी मुश्किलात में हैं मौला, लेकिन हमारे दिल तेरे आशिक बनना चाहते हैं मौला। या मौला हमारी फरियाद को सुन मौला, हमारा कोई नहीं है तेरे सिवा। या अलीउल मुर्तज़ा, फरियाद रस फरियाद रस, नूर पाके मुस्तफ़ा, फरियाद रस फरियाद रस, बादशाह इन्नमा, फरियाद रस फरियाद रस, ताजदारे हल्लता, फरियाद रस फरियाद रस। ऐ शहनशाह तुझसे मेरा हाल दिल पिन्हान नहीं, ऐ शहनशाह तुझसे मेरा हाल दिल पिन्हान नहीं, तेरी कुदरत के सिवा ये मुश्किलात आसान नहीं। तेरी कुदरत के सिवाय मुश्किलात आसान नहीं। या शहंशाह, ए मौला मेहरबान, तू हमारे दिल को अच्छी तरह जानता है, हमारी बीमारियों को जानता है, हमारी कमज़ोरियों को जानता है मौला। ए मुश्किल कुशा, तेरी मदद के बगैर, तेरी कुदरत के बगैर ये मुश्किलात आसान नहीं मौला, आसान नहीं मौला। या अली अल्लाह बिहा के अंबिया फरियाद रस। या अली अल्लाह बिहा के औलिया फरियाद रस। या मौला, हमने तेरे हुजूर में हाथ उठाए हैं मौला। या मौला, हम तेरे सामने खड़े हैं मौला, बहुत ही नादिम, बहुत ही पशेमान मौला, कि हमारे अंदर बहुत बुराइयाँ, गलाज़त, गंदगी भरी हुई है मौला। या मौला, किस मुँह से तेरे हुजूर आए मौला? किस मुँह से अपने, किस ज़बान से तुझसे अपने दीदार की दुआएँ करे मौला? या मौला, हम जानते हैं कि ऐसी गंदगी में तू नहीं आएगा मौला। या मौला, ए मुश्किल कुशा, इस गंदगी को तू ही मदद कर पाक करने में मौला। या मौला, हमारे अंदर नरमी ला, हमारे अंदर आजिज़ी ला मौला, इस गुस्से की बीमारी से बचा, हर बीमारी से बचा मौला। ए तबीब आसमानी, दिल का दरमान कर अता। ए तबीब आसमानी, ए आसमानी डॉक्टर, दिल का इलाज तू कर अता मौला। ए तबीब आसमानी, दिल का दरमान कर अता। ए हबीब अक्ल जानी, फज़ल एहसान कर अता। ए हबीब यानी मेरे दोस्त, मेरी अकल का दोस्त, मेरी जान यानी मेरी रूह का दोस्त। ए मौला, जो मेरी अकल का, मेरी रूह का दोस्त है मौला, फजल कर मौला, रहम कर मौला, तेरे फजल के, तेरी रहमत के तलबगार है मौला। ये बीमारियाँ हमारे काबू में नहीं आती हैं मौला।
या मौला मेहरबान, तू ही मदद कर, तू हमें ज़िक्र से खूब मोहब्बत दे, इसमें आज़म की लज्जत दे मौला। हम इतना ज़िक्र करें और बीमारियों से पाक रहे मौला। या मौला मदद फरमा, हम तमाम की इस फरियाद को तू सुन मौला। या मौला या मौला मेहरबान, इन तमाम पाक बहनों की, पाक रूहों की मदद से मौला हम ये दुआ कर रहे हैं मौला। या मौला तमाम अंबिया औलिया की पाक रूहों की हुर्मत से तुझसे मदद मांगते हैं मौला। या मौला इस रास्ते पे चल रहे हैं, तेरे आशिक बनना चाहते हैं मौला। या मौला बस अब हमारा हाथ पकड़ ले मौला, हम पापा पगली चलेंगे लेकिन चलेंगे मौला, हिम्मत नहीं हारेंगे मौला। मदद फरमा मौला, हमें दूर ना कर अपने आप से, रास्ते पे चला मौला, रास्ते पे चला मौला, और हमें रूहानी और अकलानी सुकून अता फरमा मौला, रूहानी और नूरानी दीदार अता फरमा मौला। बस अब बहुत हो गया मौला, बहुत हो गया मौला, बहुत वक्त ज़ाया कर लिया मौला, बहुत वक्त ज़ाया कर लिया। या अली अल्लाह बहुत मजबूर हूँ, रंजूर हूँ। या अली अल्लाह बहुत मजबूर हूँ, रंजूर हूँ। ऐ शहनशाह तुझसे मेरा हाल दिल पिन्हान नहीं। ऐ शहनशाह तुझसे मेरा हाल दिल पिन्हान नहीं। तेरी कुदरत के सिवा ये मुश्किलात आसान नहीं। तेरी कुदरत के सिवा ये मुश्किलात आसान नहीं। शुक्र लिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र लिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह। तमाम कमी कोताही के लिए नाचीज़ माफ़ी की तलबगार है। तमाम बहनों को, तमाम साथियों को याली मदद, नवाजिश, याली मदद,
या अली मदद, या अली मदद,
याली मदद,
या अली मदद,
याली मदद,
या अली मदद,
मौला अली मदद, या अली मदद, या अली मदद,
मौला अली मदद, या अली मदद, या अली मदद, या अली मदद,
या अली मदद आपा,
या अली मदद, या रहीम भाई, या अली मदद।
बहुत
अच्छा लगा नेमत आपा,
शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र आपकी दुआओं की ज़रूरत है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। या अली मदद, या अली मदद,
मौला अली मदद।
मौला अली मदद।